भारतीय टीम के बल्लेबाजों का वर्ल्ड टेस्ट चैंपियनशिप के फाइनल मुकाबले में काफी खराब प्रदर्शन देखने को मिला। दोनों पारियों में मिलाकर टीम इंडिया की तरफ से सिर्फ दो ही खिलाड़ी पचास से अधिक रनों की पारी खेलने में कामयाब हो सके। इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलियाई टीम ने भारत को दो सौ नौ रनों से मात दी। वहीं फाइनल मुकाबले में हार के बाद पूर्व भारतीय खिलाड़ी sunil gavaskar ने टीम इंडिया के बल्लेबाजों के प्रदर्शन पर उनकी तीखी आलोचना की है। फाइनल मुकाबले में भारतीय टीम के बल्लेबाजों के खराब प्रदर्शन को लेकर मुख्य कोच राहुल द्रविड़ ने बयान दिया कि विदेशी पिचों पर किसी भी बल्लेबाज का औसत कम होना एक सामान्य बात है। द्रविड़ के इसी बयान को लेकर sunil gavaskar की तरफ से तीखी प्रतिक्रिया देखने को मिली। sunil gavaskar ने स्टार स्पोर्ट्स पर राहुल द्रविड़ के इस बयान को लेकर कहा कि इससे फर्क नहीं पड़ना चाहिए कि दूसरी टीमों के बल्लेबाजों की औसत क्या है। हम भारतीय टीम के बारे में बात कर रहे हैं, उनका औसत लगातार गिर रहा है और इसके लिए कुछ करना होगा। विदेशी दौरों पर बल्लेबाजों का खराब प्रदर्शन हमें हर बार मुसीबत में डाल देता है। गावस्कर ने आगे कहा कि हमारी टीम में ऐसे बल्लेबाज हैं जिनकी काबिलियत देखी जाए तो वह अकेले दम पर मैच जिता सकते हैं। वह भारतीय पिचों पर काफी अच्छी बल्लेबाजी करते हैं, लेकिन विदेशी पिचों पर उनका प्रदर्शन उम्मीद के बिल्कुल विपरीत देखने को मिलता है। वे भारत में दादा हैं, लेकिन विदेश आते ही लड़खड़ाने लगते हैं। W T C final मुकाबले में भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने अपने विकेट खराब शॉट खेलते हुए गंवा दिए। इसमें कप्तान Rohit sharma ने जहां दूसरी पारी में नाथन लियोन के खिलाफ स्वीप शॉट खेलने का प्रयास किया, वहीं virat kohli ने स्कॉट बोलैंड की बाहर जाती गेंद पर स्लिप में अपना कैच थमा दिया। इसके अलावा cheteshwar pujara ने पैट कमिंस की गेंद पर जिस तरह का शॉट खेलते हुए अपना विकेट गंवाया, उसकी किसी ने भी कल्पना नहीं की थी। दोस्तों, आप गावस्कर की बात से कितना सहमत हैं हमें कमेंट करके बताएं और साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.